Hello students, SBSV Academy में एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है। तो Consumer Electronics के इस वर्जन 2.0 सीरीज में आप सभी का स्वागत है। तो आप सोच रहे हैं वर्जन 2.0 इसका लिखने का क्या मतलब हुआ। देखिए, वर्जन 2.0 ने बेसिकली इसलिए लिख रखा है कि Consumer Electronics की पूरी बुक कवर करा दी गई है पहले ही, और इसके सभी वीडियोज उपलब्ध हैं, आप playlist में देख सकते हैं। playlist का लिंक डिस्क्रिप्शन में दे रखा है। तो वर्जन 2.0 से हमारा ये मतलब है कि जो ये हमारी बुक है, इस बुक को हम दोबारा कवर करेंगे बिल्कुल लेटेस्ट वर्जन में, और mairathanclass ये होगी आपको, और ये आपका क्विक रिवीजन भी होगा आप कह सकते हैं एक तरह से। तो ये बिल्कुल कम समय में ज़्यादा चीज़ कवर करने की कोशिश की गई है। और इस वीडियो में हम ये भी बात करेंगे कि आपके आने वाले एग्जाम में किस तरह के क्वेश्चन बन सकते हैं, क्या-क्या क्वेश्चंस पूछे जा सकते हैं। तो ये वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है, पूरा वीडियो देखिए। तो चलिए शुरू करते हैं। स्टूडेंट्स, क्वेश्चन कुछ इस तरीके से बन सकता है कि सबसे पहला क्वेश्चन आपका बेसिकली यही उठता है कि audio system में कि microphone क्या होता है। microphone क्या होता है, तो चलिए microphone के बारे में आपको बता देते हैं। हमारी आवाज़ जो आप तक पहुंच रही है यह microphone के ही माध्यम से पहुंच रही है। तो microphone क्या होता है? microphone बेसिकली हमारा एक ट्रांसड्यूसर होता है जो कि ध्वनि दाब परिवर्तनों को समान आवृत्ति व कला की वैद्युत तरंगों में कन्वर्ट कर देता है। microphone तो पहले एक हमारा ट्रांसड्यूसर होता है। ट्रांसड्यूसर क्या होता है? ट्रांसड्यूसर एक एनर्जी को दूसरी एनर्जी में कन्वर्ट करता है, वो हमारा ट्रांसड्यूसर होता है। तो microphone भी तो है हमारा जो कि साउंड एनर्जी को इलेक्ट्रिकल एनर्जी में कन्वर्ट करता है। इस तरह से microphone भी हमारा ट्रांसड्यूसर हुआ। और ये क्या करता है? ध्वनि दाब परिवर्तनों को समान आवृत्ति व कला की वैद्युत तरंगों में कन्वर्ट कर देता है। इन वैद्युत तरंगों का आयाम ध्वनि दाब परिवर्तनों के समानुपाती होता है। ये जो हम लोगों को इलेक्ट्रिकल वेव में मिलती हैं कन्वर्ट होके, इनका जो हमारा एम्पलीट्यूड होता है आयाम, वो जो हमारा ध्वनि दाब परिवर्तनों के समानुपाती होता है, यानी जो साउंड वेव ने जो प्रेशर लगाई थी उसी के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होगा। तो ये हमारा microphone का कॉन्सेप्ट होता है। फिर उसके बाद एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ये बन सकता है कि कार्बन microphone क्या होता है। कार्बन microphone क्या होता है, चलिए इसके बारे में समझ लेते हैं। सबसे पहले इसकी थोड़ी थ्योरी पढ़ लेते हैं, अब इसका डायग्राम भी देखेंगे, फिगर भी देखेंगे, वर्किंग भी बहुत अच्छे से समझेंगे। तो जब कार्बन के चूर्ण को एक केस में बंद कर दिया जाता है, देखिए कार्बन भी हमारे एक तरह का पदार्थ है और इसमें कुछ ना कुछ गुण होते हैं, तो इन्हीं पदार्थों का गुण हम लोग इस्तेमाल में ले लेते हैं। तो इसी तरह कार्बन का इस्तेमाल में लिया गया है जिसका microphone में यूज किया गया है। तो वही चीज़ यहाँ पर कही गई कि इसमें ध्वनि तरंगों का प्रेशर पड़ता है तो ग्रेनुअल्स का प्रतिरोध परिवर्तित होता है। यदि इन ग्रेनुअल्स की श्रेणी में एक बैटरी तथा लोड प्रतिरोध संयोजित कर दिया जाए तो लोड में परिवर्तन धारा उत्पन्न होती है जो कि ध्वनि तरंगों के समानुपाती होती है। कार्बन microphone में दो प्लेट का प्रयोग किया जाता है जिसमें एक फिक्स होती है जबकि दूसरी प्लेट मूवेबल डायग्राम से अटैच होती है।
देखिए इस फिगर को आप ध्यान से देखिए, यहाँ पर से हमारी साउंड वेव्स इंटर करेंगी, ठीक है। ये हमारी स्प्रिंग यहाँ पर लगी हुई है और यहाँ पर हमारी एक वाशर लगी हुई होती है और ये हमारा जो मेटल पिस्टन होता है जो हमारी स्प्रिंग से कनेक्टेड होता है और ये हमारा एक मेटल का डायफ्राम होता है। तो यहाँ पर से जब भी हमारी साउंड वेव आएंगी और इन पर डायरेक्ट हिट करेंगी तो फिर जो हमारा मेटल डायफ्राम होगा मेटल पिस्टन को नीचे की ओर पुश करेगा। तो उसकी वजह से क्या होगा, जो हमारा मूवेबल मेटल प्लेट डायफ्राम लगा हुआ है ये हमारा मूव करेगा। उसकी वजह से क्या होगा कि जो यहाँ पर जो कार्बन का चूर्ण भरा हुआ है उसमें परिवर्तन होगा और ये हमारा इंसुलेटर लगा हुआ है। अब देखिए इसमें परिवर्तन होगा तो फिर क्या होगा, यहाँ पर हमने एक ट्रांसफार्मर कनेक्ट कर रखा है और ये हमारी एक बैटरी कनेक्ट हो रखी है और ये हमारा फिक्स प्लेट है। जो हमारी ये फिक्स प्लेट है, जिस हिसाब से कार्बन के चूर्ण में परिवर्तन होगा उस हिसाब से उसका प्रतिरोध बढ़ेगा घटेगा, तो वो चीज़ सेंस करेगा हमारा ट्रांसफार्मर और उसी के हिसाब से बैटरी का सर्किट कंप्लीट होगा और ट्रांसफार्मर पे हमको आउटपुट मिल जाएगी। तो इसी तरह हम यहाँ पर से आउटपुट ले सकते हैं, जो हमारी इलेक्ट्रिकल आउटपुट होगी करस्पॉन्डिंग टू साउंड वेव, उस अकॉर्डिंग हमको मिल जाएगी। और बात करते हैं किस तरह के क्वेश्चंस बन सकते हैं, जैसे कि मूविंग कॉइल microphone को समझाइए, मूविंग कॉइल microphone क्या होता है, इस तरह के क्वेश्चंस बन सकते हैं। तो आइए इसके बारे में बात कर लेते हैं। मूविंग कॉइल microphone वैद्युत चुंबकीय प्रेरण के सिद्धांत पर आधारित होता है। देखिए जो यह परिभाषा बिल्कुल आसान भाषा में आपको मिल रही है, अगर ये चीज़ आप एग्जाम में लिख के आते हैं तो आपको बहुत अच्छे मार्क्स मिलेंगे। जब ध्वनि दाब परिवर्तन चुंबकीय क्षेत्र में रखी कुंडली को मूव करते हैं तो कुंडली में पास करने वाली मैग्नेटिक प्लेट्स में परिवर्तन होता है, जिससे कुंडली में एक ईएमएफ प्रेरित होता है। ईएमएफ मतलब इलेक्ट्रोमोटिव फोर्स, जो ध्वनि के कारण डायफ्राम में होने वाली गति पर निर्भर करता है, जिससे साउंड वेव के समानुपाती वैद्युत सिग्नल उत्पन्न हो जाता है, जो कि microphone के आउटपुट पर प्राप्त होता है। आइए थोड़ा इसका डायग्राम समझते हैं, जिससे हमको और क्लियर हो जाएगी डिफिनीशन क्या कहना चाह रही। यहाँ पर आप देख सकते हैं ये हमारी कॉइल्स लगी हुई हैं और ये हमारा इसका डायफ्राम है और ये इसका हमारा एक प्रोटेक्टिव कवर होगा। इनपुट साउंड वेव यहाँ पर से एंटर करेंगी, ये हमारी यहाँ पर स्प्रिंग लगी हुई है और ये हमारा नॉर्थ पोल हो पूरा और साउथ पोल हमारा इस तरह लगाया गया है बीच में, और ये हमारा मैग्नेट है और इधर से हमारे ये पोल पीस लगे हुए हैं और ये जो हमारा लगाया गया है ये हमारा सिल्क क्लॉथ पार्सियन लगा हुआ है। और अब इन्हीं कॉइल से हम लोग दो वायर निकाल लेंगे। मान लो यहाँ से एक वायर निकाल लिया और एक वायर यहाँ से निकाल लिया, दो हमको वायर मिल गए। जब साउंड वेव ऊपर से आएंगी तो डायफ्राम हमारा जब ऊपर नीचे घूमेगा, जिससे मैग्नेटिक फील्ड चेंज होंगी और कॉइल में से करंट फ्लो होने लगेगी। उसी को हम लोग as a sound signal amplify करके सुन सकते हैं।
और आपके इस तरह से क्वेश्चन पूछे सकते हैं, मान लो कि जैसे कॉर्डलेस microphone के विषय में बताइए, कॉर्डलेस microphone क्या होता है। तो चलिए कॉर्डलेस microphone के बारे में थोड़ा समझ लेते हैं। इसमें क्या होता है, इसमें एक छोटा सा F M modulated V H F transmitter होता है। वी एच एफ ट्रांसमीटर क्या होता है, वेरी हाई फ्रिक्वेंसी ट्रांसमीटर ये होता है, जिसके कारण इसमें वायर की आवश्यकता नहीं होती। इस प्रकार के microphone में एक छोटा सा रेडियो ट्रांसमीटर होता है जो कि ऑडियो सिग्नल को microphone से रेडियो द्वारा किसी निकटवर्ती स्थित रिसीवर को ट्रांसमिट करता है। इसका उपयोग मनो-, मनोरंजन उद्योग, पब्लिक स्पीकिंग, टेलीविज़न ब्रॉडकास्टिंग में किया जाता है। देखिए कहीं भी कोई शो हो या टेलीविज़न में देखो, जैसे स्टूडियो वगैरह में मान लो जो एंकर्स बैठे होते हैं वो microphone लगाए होते हैं, वो आप बोल सकते हैं कॉर्डलेस microphone ही होते हैं, जिसमें एक हमारा ट्रांसमीटर लगा होता है जो कि microphone से जो आवाज़ आ रही है उसको ट्रांसमिट करता है और रिसीवर तक पहुंचाता है। इस प्रकार के microphone का यूज करके स्टेज पर कोई प्रोग्राम प्रस्तुत करने वाला व्यक्ति या कोई वक्ता या लेक्चर देने वाला व्यक्ति फ्रीली मूव कर सकता है। हाँ, इसमें ये हमको एडवांटेज मिल जाता है कि अगर आप इस microphone का यूज कर रहे हैं तो आप फ्रीली मूव कर सकते हैं, आपको कहीं microphone के पास खड़े होकर नहीं बोलना पड़ेगा। ठीक है, microphone की बात खत्म होने के बाद हम लोग बात करते हैं कि और किस तरह के क्वेश्चन आ सकते हैं एग्जाम में, कि लाउड स्पीकर क्या होते हैं। आपको जो हमारी आवाज़ सुनाई दे रही है ये लाउड स्पीकर से ही निकल के आ रही है, इसी को हम लोग स्पीकर या लाउड स्पीकर के नाम से जानते हैं। लाउड स्पीकर एक ऐसा ट्रांसड्यूसर है जो विद्युत ऊर्जा को ध्वनि ऊर्जा में कन्वर्ट कर देता है। ठीक है दोस्तों, ये क्या करता है, विद्युत ऊर्जा को ध्वनि ऊर्जा में कन्वर्ट कर देता है। लाउड स्पीकर दो प्रकार के होते हैं। तो सबसे पहला हमारा होता है direct radiating type loud speaker. तो सबसे पहले बात कर लेते हैं direct radiating type loud speaker के बारे में। तो इसमें क्या होता है, इस प्रकार के लाउड स्पीकर द्वारा कोन का प्रयोग किया जाता है तथा सीधे ओपन स्पेस को साउंड डिलीवर करते हैं। इसमें लगी कॉइल को वाइब्रेशंस कोन को ट्रांसमिट होते हैं तथा कोन इन वाइब्रेशंस को सीधे वायु में ट्रांसमिट कर देता है, जिससे ध्वनि उत्पन्न होती है। इसमें क्या होता है, डायरेक्ट हमारे ओपन स्पेस को डिलीवर कर दिया जाता है साउंड। जैसे कि हमारा उसमें आता है एक हमारा मूविंग कॉइल लाउड स्पीकर। तो क्वेश्चन किस तरह बन सकता है कि मूविंग कॉइल लाउड स्पीकर क्या होता है, इस तरीके से बन सकता है। तो मूविंग कॉइल लाउड स्पीकर के बारे में जान लेते हैं। तो मूविंग कॉइल लाउड स्पीकर चुंबकीय क्षेत्र व धारा के मध्य परस्पर संबंध के सिद्धांत पर कार्य करता है। एक वॉइस कॉइल को यूनिफॉर्म चुंबकीय क्षेत्र में रखा जाता है। जब इस वॉइस कॉइल से ऑडियो धारा प्रवाहित होती है तो चुंबकीय क्षेत्र व प्रवाहित ऑडियो धारा के मध्य परस्पर संबंध के कारण चल ध्वनि कुंडली पर बल उत्पन्न होता है। यह बल ऑडियो धारा के समानुपाती होता है तथा कॉइल में कंपन उत्पन्न होते हैं। इससे एक कोनिकल पेपर डायफ्राम में कंपन उत्पन्न होते हैं, जो कि मूलधन, सॉरी फ्रेंड्स, यहाँ पर मूलधन नहीं मूल ध्वनि होनी चाहिए, यानी मूल जो सिग्नल होता है उसको उत्पन्न करते हैं।
और अब सेकेंड टाइप की बात कर लेते हैं, इनडायरेक्ट रेडिएटिंग या हॉर्न टाइप लाउड स्पीकर। ठीक है, हॉर्न टाइप लाउड स्पीकर बोलो या इनडायरेक्ट रेडिएटिंग बोलो, क्योंकि हमारा जो हॉर्न टाइप लाउड स्पीकर है वो भी हमारा इनडायरेक्ट रेडिएटिंग स्पीकर में ही आता है। तो इसमें क्या होता है, इन लाउड स्पीकर में ध्वनि ऊर्जा को सीधे वायु में विकिरित कर देने के बजाय पावर को पहले एक हॉर्न को दिया जाता है तथा हॉर्न द्वारा यह पावर वायु को देकर ध्वनि उत्पन्न की जाती है। तो डायरेक्ट ये हमारे एयर में डिलीवर नहीं करते हैं साउंड को, पहले तो हमारे एक हॉर्न में जाएंगे, फिर हॉर्न के द्वारा पावर को वायु में दे दिए जाएंगे। तो क्वेश्चन इस तरह से बन सकता है कि हॉर्न टाइप लाउड स्पीकर क्या होते हैं, तो चलिए इसके बारे में समझ लेते हैं। हॉर्न टाइप लाउड स्पीकर में साउंड पावर डायफ्राम सीधे स्पेस में विकिरित ना होकर हॉर्न के माध्यम से स्पेस में विकिरित होती है। ठीक है, इसलिए हॉर्न टाइप लाउड स्पीकर को इनडायरेक्ट रेडिएटिंग लाउड स्पीकर कहा जाता है। अतः हॉर्न एक ध्वनि ट्रांसफार्मर का कार्य करता है, जिससे फ्री एयर की लो इम्पीडेंस व वॉइस कॉइल की असेंबली की हाई इम्पीडेंस के मध्य बेहतर इम्पीडेंस मैचिंग प्राप्त होती है, जिससे दक्षता में सुधार आता है। इसमें यह होता है कि हमारी इससे इफिशियंसी बढ़ जाती है। जो मान लो हमारी एयर में क्या है, मान लो लो इम्पीडेंस है और वॉइस कॉइल की असेंबली हाई इम्पीडेंस होती है, तो उसी चीज़ की इसमें मैचिंग हो जाती है। और शायद आप लोगों ने मैक्सिमम पावर ट्रांसफ़र थ्योरम में पढ़ा होगा कि क्या होता है, जब हमारा और सेंडर और रिसीवर की जो इम्पीडेंस अगर मैच कर जाती है तभी मैक्सिमम पावर ट्रांसमिट हो सकती है, मैक्सिमम पावर डिलीवर की जा सकती है। अगला क्वेश्चन कुछ हमारा इस तरीके से बन सकता है कि मल्टी स्पीकर सिस्टम क्या होते हैं, उनको मल्टी स्पीकर सिस्टम्स को समझाइए। तो multi speaker system woofer and tweeter हमारे, मतलब उसमें हमारे मल्टी स्पीकर मतलब कई सारे हमारे स्पीकर्स लगे हुए हैं, जैसे वूफर एंड ट्विटर्स आप होम थिएटर वगैरह में देखते होंगे तो हमारे कई सारे स्पीकर्स लगे होते हैं, जैसे एक बेस के लिए होता है, मान लो एक ट्विटर्स होता है, ट्विटर्स हमारे जो ऐसे हाई फ्रिक्वेंसी के लिए यूज किया जाता है। तो मल्टी स्पीकर सिस्टम की बात कर लेते हैं। तो एकल शंकु टाइप लाउड स्पीकर पूर्ण ऑडियो आवृत्ति रेंज में एक समान अनुक्रिया नहीं प्रदान कर सकते। देखिए यहाँ पर पूर्ण ऑडियो आवृत्ति रेंज की बात की गई जो कि हमारी 20 से 20 किलो हर्ट्ज तक होती है। इसका मतलब क्या होता है, ये हमारी ऐसी ऑडियो रेंज है जो कि हम इंसान सुन सकते हैं। ये हमारी 20 हर्ट्ज से लेकर 20 किलो हर्ट्ज तक होती है। तो वही चीज़ यहाँ पर कही गई कि जो पूर्ण आवृत्ति रेंज है में एक समान अनुक्रिया नहीं प्रदान कर सकते, क्योंकि उनकी साइज के अनुसार उनकी आवृत्ति अनुक्रिया में परिवर्तन आता है। अतः एक ध्वनि पुनरुत्पादन यानी साउंड रिप्रोडक्शन प्रणाली में मल्टी स्पीकर दो या दो से अधिक स्पीकर, वही चीज़ मल्टी स्पीकर मतलब कई सारे स्पीकर्स प्रणाली का प्रयोग किया जाता है, जिसमें विभिन्न आवृत्ति बैंड के लिए अलग-अलग लाउड स्पीकर की आवश्यकता होती है। ठीक है, इस प्रकार मल्टी स्पीकर प्रणाली प्रयोग करने से ऑडियो आवृत्ति की लगभग पूर्ण रेंज यानी 20 हर्ट्ज से जो 20 किलो हर्ट्ज की पूर्ण रेंज है में लगभग समान ऊर्जा युक्त ध्वनि प्राप्त होती है। ठीक है, यहाँ पर समान का मतलब है कि जो हम इनपुट दिए हैं हमको वही आउटपुट भी मिल रहा है, और स्मूथ का यहाँ पर ये मतलब है कि नॉइज वगैरह ना आए। यहाँ पर आपको एक ब्लॉक डायग्राम दिखाने की कोशिश करना है। यहाँ पर एक ए एफ एम्पलीफायर लगा हुआ है और ये हमारा यहाँ पर ट्रांसफार्मर लगा हुआ है। ये एनक्लोजर इसमें यानी बंद है, आप इसको एक होम थिएटर की तरह से समझ सकते हैं। और ये हमारा एल एस ट्विटर यानी एल एस का मतलब लाउड स्पीकर हो गया और ट्विटर का मतलब होगा, ट्विटर हमारा हाई फ्रिक्वेंसी रेंज के लिए यूज किया जाता है, इसीलिए देखो यहाँ पर हाई पास फिल्टर लगा रखा है कि जो केवल हाई फ्रिक्वेंसी को ही पास करेगा। और इधर ऊफर लगा रखा है यानी ऊफर लाउड स्पीकर लगा रखा है जो हमारा लो पास फिल्टर है जो कि हमारा लो फ्रिक्वेंसीज को ही पास करेगा। तो woofer and tweeter speakers with cross over network, ये हमारा क्रॉस ओवर एक नेटवर्क बना रखा है। तो वही चीज़ यहाँ पर आगे लिखी कि दो स्पीकर प्रयुक्त मल्टी वे स्पीकर प्रणाली में आरेख को चित्र में प्रदर्शित किया गया है। तो वही चीज़ देखो चित्र को हमने समझा दिया लगभग। उसी फिगर की बात कही जा रही है कि इसमें वह लाउड स्पीकर जो निम्न आवृत्ति यानी 16 हर्ट्ज से 1 किलो हर्ट्ज तक रेंज में कार्य करता है उसे ऊफर, तथा जो उच्च आवृत्ति लगभग 1 किलो हर्ट्ज से 20 किलो हर्ट्ज तक रेंज में कार्य करते हैं उसे ट्विटर कहते हैं। दोनों स्पीकरों को एक ही एनक्लोजर में माउंट किया जाता है। एक थ्री वे स्पीकर प्रणाली को चित्र 19 में प्रदर्शित किया गया है। तो चित्र 19 ये नीचे वाला देख लेते हैं, इसमें थ्री वे स्पीकर सिस्टम को यूज किया गया है। देखिए यहाँ पर फ्रॉम ए एफ एम्पलीफायर तो लगा हुआ है, ट्रांसफार्मर लगा हुआ, ऑडियो सिग्नल आएगा। और ये हमारा जो तीन लाउड स्पीकर लगे हुए हैं, एक हमारा ऊफर है, एक हमारा स्क्वाकर है और ट्विटर है। तो देखिए ट्विटर को हमने बता रखा है कि हाई फ्रिक्वेंसी के लिए है और जो हमारा ऊफर है हमारा लो फ्रिक्वेंसी के लिए है। और हमारा स्क्वाकर क्या होता है, ये हमारा एम एफ बी पी यानी मिड फ्रिक्वेंसी बैंड पास के लिए होता है, जो कि हमारी 500 से 5 किलो हर्ट्ज के बीच में हमारी होती हैं। तो अभी नीचे इसकी थ्योरी में बात करेंगे तो सब कुछ दिया गया है। तो चलिए अब इसके नीचे थोड़ी थ्योरी में बात कर लेते हैं। इसमें ऊफर एवं ट्विटर स्पीकरों के मध्य में एक मध्यम साइज का स्पीकर प्रयुक्त किया गया है जिसे स्क्वाकर कहते हैं, जो कि मध्य आवृत्ति रेंज यानी मिड फ्रिक्वेंसी रेंज लगभग 500 हर्ट्ज से 5 किलो हर्ट्ज में प्रयोग किया जाता है। इस स्पीकर प्रणाली में ऊफर को 16 हर्ट्ज से 500 हर्ट्ज तक आवृत्ति बैंड में तथा ट्विटर को 5 किलो हर्ट्ज से 20 किलो हर्ट्ज तक आवृत्ति बैंड में प्रयोग किया जाता है। ठीक है, वही चीज़ जो हमने फिगर में समझाई है कि, कि हमारे जो तीन स्पीकर यूज किए जाते हैं ये किस लिए यूज किए जाते हैं। तो चलिए अब हम लोग समझ लेते हैं डॉल्बी सिस्टम क्या होता है। इसको हम लोग डॉल्बी नॉइज रिडक्शन सिस्टम भी बोल सकते हैं। ये भी पूछ सकता है कि डॉल्बी नॉइज रिडक्शन सिस्टम क्या होता है, दोनों एक ही चीज़ है। ये हमारा मतलब नॉइज को कम करने के लिए डॉल्बी सिस्टम आया हमारा। तो किसी सिस्टम की S N R, S N R मतलब सिग्नल टू नॉइज रेशियो को बेहतर बनाने की तकनीक है, जिसमें रिकॉर्डिंग के समय प्री एम्फेसिस व प्लेबैक के समय डी एम्फेसिस का यूज किया जाता है। डॉल्बी नॉइज रिडक्शन सिस्टम या डॉल्बी एनआर, इसको डायरेक्ट बोल सकते हैं डॉल्बी एनआर, डॉल्बी लेबोरेटरीज द्वारा विकसित नॉइज रिडक्शन सिस्टम अर्थात नॉइज को कम करने हेतु प्रयुक्त तकनीकों की श्रेणी में से एक है, जिसको एनालॉग ऑडियो टेप रिकॉर्डिंग हेतु यूज के लिए डेवलप किया गया था। तो चलिए अगले क्वेश्चन की बात करते हैं। हमारे और किस तरह के क्वेश्चन एग्जाम में पूछे जा सकते हैं। अगर आप इस वीडियो में यहाँ तक बने हुए हैं तो आगे तक भी बने रहे हुए, क्योंकि आप मेहनत कर रहे हैं, आप पढ़ना चाहते हैं। क्या खूब कहा है किसी ने, अगर मेहनत आदत बन जाए तो कामयाबी किस्मत बन जाती है। अगर आप वीडियो में यहाँ तक साथ बने हुए हैं तो आगे भी देखना चाहते हैं। उम्मीद करते हैं आपको आगे का वीडियो भी बहुत बढ़िया लगेगा। क्वेश्चन हमारा इस तरीके से बन सकता है कि हाई फाई स्टीरियो प्रणाली पर संक्षिप्त टिप्पणी लिखिए, या हाई फाई स्टीरियो प्रणाली हमारी क्या होती है। तो हाई फाई स्टीरियो सिस्टम को चलिए समझ लेते हैं। देखिए, स्टीरियो सिस्टम में दो अलग-अलग चैनल होते हैं। दोनों चैनल का पिकअप या तो प्लेबैक हेड्स द्वारा या इसे एक प्री एम्पलीफायर द्वारा एम्पलीफाई किया जाता है। प्री एम्पलीफायर्स क्या करता है? प्री एम्पलीफायर्स का मुख्य उद्देश्य सिग्नल का एस एन रेशियो इंप्रूव करते हुए इसका वोल्टेज एम्पलीफिकेशन करना होता है। प्री एम्पलीफायर मतलब पहले से एम्पलीफाई कर देना, तो मतलब सिग्नल टू नॉइज रेशियो इसको इम्प्रूव भी करेगा साथ में और इसके वोल्टेज को एम्पलीफाई कर देगा। प्री एम्पलीफायर का इनपुट इम्पीडेंस अत्यंत उच्च होता है ताकि पिकअप से प्राप्त होने वाले सिग्नल पर लोडिंग इफेक्ट ना होने पाए। यहाँ पर एक डायग्राम देख लेते हैं, यानी हमारे पिकअप चैनल्स है, मान लो दो लेफ्ट राइट के लिए लगा रखे हैं, ये हमारे पहले से ही प्री एम्पलीफायर लगे होंगे लेफ्ट और राइट के लिए, और ये हमारा फ्रीक्वेंसी इक्वलाइजर, ये एल का मतलब लेफ्ट और ये आर का मतलब राइट। राइट के लिए हमारा एक अलग होगा, राइट के लिए फ्रीक्वेंसी इक्वलाइजर अलग होगा और लेफ्ट के लिए अलग होगा। ये हमारा बैलेंस कंट्रोल होगा, जो हमारा पिकअप चैनल लेफ्ट वाला आया और एक राइट वाला आया है, उनके बीच का हमारा बैलेंस कंट्रोल करेगा। और ये हमारा पावर एम्पलीफायर लगे हुए हैं, जो दोनों पावर एम्पलीफायर से आउटपुट जाएगी, डायरेक्ट हमारे साउंड को या लाउड स्पीकर को दे दी जाएगी। यहाँ पर हमारे ट्विटर और ऊफर लगा रखे हैं, इधर भी ऊफर और हमारे ट्विटर लगा रखे हैं। तो अभी तक हमने समझा कि प्री एम्पलीफायर का हमारा जो इनपुट इम्पीडेंस होता है अत्यंत उच्च होता है और काफ़ी अच्छा होता है। तो इक्वलाइजर स्टेज के बाद लेफ्ट राइट बैलेंस कंट्रोल होता है ताकि यूजर इच्छा एवं आवश्यकता अनुसार लेफ्ट या राइट चैनल की तीव्रता प्राप्त की जा सके। इसके बाद लेफ्ट व राइट चैनल के अलग-अलग पावर एम्पलीफायर्स होते हैं, जिनमें आउटपुट ड्राइवर स्टेज भी होती हैं, जो चैनल के अपने-अपने लाउड स्पीकर नेटवर्क को ड्राइव कर सके। और किस तरह से क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं कि मान लो यह पूछ सकता है कि फाइडेलिटी क्या होती है, या ये पूछ सकता है कि फाइडेलिटी से आप क्या समझते हैं, या फाइडेलिटी के विषय में बताइए। तो कॉन्सेप्ट समझ लेते हैं हम लोग फाइडेलिटी का मेन मेन।
जब प्रोड्यूस्ड साउंड ओरिजिनल साउंड या लाइन साउंड का हाई डिग्री में सिमिलर नहीं होती तो हम उसे हाई फाई नहीं कह सकते। ठीक है, जो हमारी प्रोड्यूस्ड साउंड होगी वो ओरिजिनल साउंड या लाइन साउंड का हाई डिग्री में सिमिलर नहीं होगी तो हम उसे हाई फाई नहीं कह सकते। जब प्रोड्यूस्ड साउंड के अंदर डिस्टॉर्शन बहुत ही कम है तथा उसके साथ एक्सटर्नल नॉइज ऐड करें तथा वॉल्यूम लैंड व रूम अकॉस्टिक ऐसी रखें कि सुनने में अच्छी लगे, या सुनने वाले पर निर्भर करता है कि वह कि वह किस प्रकार की वॉल्यूम लेवल पसंद करता है। इस प्रकार की साउंड ओरिजिनल नहीं होते हुए भी अच्छी लगती है। हाई फाई प्राप्त करने के लिए किसी भी सिस्टम में दो प्रकार के आर्टिफिशियल सर्किट लगाते हैं, जिन्हें हम बास तथा ट्रेवल, यहाँ पर ट्रेवल लिखा हुआ फ्रेंड, कहते हैं। स्पीकर का सही प्रयोग करके भी हाई फाई प्राप्त की जा सकती है। फाइडेलिटी का मतलब होता है वफादारी, यानी फाइडेलिटी मतलब कितना वफादार है या कितना हमारा अच्छा रिप्रोडक्शन हो रहा है साउंड का। हाई फाइडेलिटी प्राप्त करने में जो रुकावट आती है वह सिग्नल का ट्रू रिप्लिका न होने की होती है, यानी हमारा पूरी तरह से सिग्नल का रिप्रोडक्शन न हो पाना, इसे डिस्टॉर्शन कहते हैं। मुख्य रूप से पांच प्रकार के डिस्टॉर्शन हाई फाई सिस्टम को प्रभावित करते हैं जो निम्नलिखित हैं। कौन से हमारे पांच प्रकार के डिस्टॉर्शन है? पहला हमारा आ जाता है फ्रीक्वेंसी डिस्टॉर्शन, और दूसरा होता है हमारा एम्पलीट्यूड डिस्टॉर्शन, तीसरा है हमारा फेज डिस्टॉर्शन, चौथा है ट्रांजिएंट डिस्टॉर्शन, पांचवा हमारा स्पैचुअल डिस्टॉर्शन। और किस तरह से क्वेश्चन बन सकता है हमारा कि टाइम कंप्रेशन व एक्सपेंशन क्या होता है, या टाइम कंप्रेशन व एक्सपेंशन के बारे में लिखिए। चलिए टाइम कंप्रेशन तथा एक्सपेंशन के बारे में समझ लेते हैं। देखिए टाइम कंप्रेशन तथा एक्सपेंशन बेसिकली एक हमारा प्रोसेस इस तरह का होता है कि जैसे मान लो आप यूट्यूब पर कोई वीडियो देख रहे हो तो आप उसकी स्पीड खुद कंट्रोल कर सकते हो कि हम जीरो पॉइंट सेवन फाइव पे देखें या वन पॉइंट वन फाइव पे देखें। यानी आप उस वीडियो की जो टाइमिंग है आप बढ़ाना चाहते हो या घटाना चाहते हो। जैसे एक मिनट का वीडियो है, अगर आप उसको दोगुना टाइम पे देखना चाहते हो तो हमारा तीस सेकंड में आधे समय में समाप्त हो जाएगा। लेकिन अगर आप उसको जीरो पॉइंट फाइव कर दे तो एक मिनट का वीडियो दो मिनट में ख़त्म होगा। तो एक तरह से वही कह सकते हो कि यह वो प्रोसेस होता है जिसमें दी गई लंबाई की साउंड फाइल को इलेक्ट्रॉनिक युक्तियों द्वारा स्पीड अप या स्लो डाउन किया जाता है, जिससे कि वह क्रमशः कम समय या अधिक समय में प्लेबैक की जा सके। ठीक है फ्रेंड्स, और अगले क्वेश्चन की बात करें तो शोर पर संक्षिप्त टिप्पणी लिखिए या नॉइज व डिस्टॉर्शन क्या होते हैं, इस तरीके से भी क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। तो चलिए बात कर लेते हैं, यदि पुनरुत्पादन ध्वनि सुने जाने वाले वांछित क्षेत्र के वातावरण में किसी प्रकार की अवांछित ध्वनि उपस्थित होती है और अवांछित शोर कहीं बाहर से ऑडियो प्रणाली में प्रवेश करता है, तो इन कारणों से मूल ध्वनि के साथ उत्पन्न होने वाली या सुनाई देने वाली अवांछित ध्वनि को शोर कहते हैं। श्रोताओं के कानों के द्वारा सुने जा सकने वाले शोर दो प्रकार के होते हैं।
वातावरणीय शोर, विद्युतीय शोर। स्टूडेंट्स, हम लोग बात कर लेते हैं नॉइज और डिस्टॉर्शन के बारे में। तो नॉइज हमारी क्या होती है और डिस्टॉर्शन हमारे क्या होते हैं, तो चलिए इनको समझ लेते हैं एक एक करके। Noise consist of signal outside the wanted signal, अर्थात नॉइज का तात्पर्य उन बाहरी सिग्नलों से है जो वांटेड सिग्नल को प्रभावित करते हैं। ये हमारे सिग्नल को बाहर से प्रभावित करते हैं, जबकि हमारे डिस्टॉर्शन क्या होता है, वांटेड सिग्नल में ही डिफॉर्मेशन यानी विकार उत्पन्न हो जाना, अर्थात उसका शेप चेंज हो जाना डिस्टॉर्शन कहलाता है। डिस्टॉर्शन हमारा सिग्नल के अंदर ही होगा, बट नॉइज जो आएगी वो बाहर से आएगी सिग्नल में। नॉइज एक एक्सटर्नल अफेयर है, अर्थात वांटेड सिग्नल के अलावा अन्य आसपास के अवांछित सिग्नलों के प्रभाव को नॉइज कहा जाता है। बल्कि डिस्टॉर्शन क्या होता है, डिस्टॉर्शन हमारा एक इंटरनल यानी उसका अंदरूनी मामला है या अंदरूनी अफेयर है। ऑडिबल नॉइज दो प्रकार की होती हैं, इन्वायरमेंटल तथा इलेक्ट्रिकल। लेकिन वहीं अगर हम डिस्टॉर्शन की बात करते हैं तो डिस्टॉर्शन हमारा होता है पांच प्रकार का। कौन कौन सा होता है? फ्रीक्वेंसी, फेज, एम्पलीट्यूड, स्पैचुअल और, और ट्रांजिएंट, जिसकी हमने ऊपर पहले ही बात कर रखी है। और अगर बात कर लेते हैं नॉइज की, तो शील्डिंग, ग्राउंडिंग, ट्रैप परिपथ, डीकपलिंग परिपथ, servo system, mechanical filters, stabiliser power supply, S N R improving method like Dolby method इत्यादि का प्रयोग करके नॉइज को कम किया जा सकता है। और अगर वहीं पर हम डिस्टॉर्शन की बात करें तो अच्छी डायनेमिक रेंज वाले प्रवर्धक यानी एम्पलीफायर्स, परिपथों का उचित design, negative feedback system, stereophonic system द्वारा डिस्टॉर्शन को एक परसेंट से भी कम किया जा सकता है। वहीं नॉइज की बात करें तो इसको डीबी में व्यक्त किया जाता है, नॉइज को एसएनआर के रूप में अधिकतर व्यक्त किया जाता है और इसको परसेंटेज के रूप में व्यक्त किया जाता है। एक परसेंट से कम डिस्टॉर्शन को टॉलरेबल माना जा सकता है। और हम लोग आ जाते हैं अपने टेलीविज़न में। तो टेलीविज़न में किस तरह के क्वेश्चन बन सकते हैं, तो सबसे पहला और इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन हमारा है कि एक वर्णी टीवी प्रसारण प्रणाली का ब्लॉक डायग्राम खींचिए तथा प्रत्येक ब्लॉक की व्याख्या कीजिए। ट्रांसमिटिंग और रिसीविंग एंटीना के बारे में अगर आपने समझ लिया तो टीवी का लगभग बहुत कुछ समझ लिया। तो सबसे पहले टीवी ट्रांसमीटर की बात करते हैं। तो टीवी ट्रांसमीटर क्या है? टीवी ट्रांसमीटर का संक्षिप्त वर्णन निम्नवत है, यानी सबसे पहले इसके हम ब्लॉक डायग्राम की बात करेंगे, उसके बाद जो भी हमारे इसका ब्लॉक है उसका हम एक एक डिस्कशन करेंगे। फ्रेंड्स, ये हमारा टीवी का ट्रांसमिटिंग पोर्शन है, यानी जो हमारा सिग्नल का ट्रांसमिशन होता है वो हमारा किस तरीके से होता है, आइए इसको समझ लेते हैं। तो यहाँ पर हमारा कैमरा ट्यूब लगा हुआ है जहाँ से हमारा वीडियो जाएगा, और यहाँ से हमारा एक वीडियो एम्पलीफायर लगा हुआ है। यहाँ पर लगा होगा हमारा स्कैनिंग एंड सिंक्रोनाइजिंग सर्किट, और ये दोनों जाएंगे एएम मॉड्यूलेटिंग एम्पलीफायर में। एएम मॉड्यूलेटिंग एम्पलीफायर क्या करेगा, डायरेक्ट इसको पावर एम्पलीफायर में दे देगा, और पावर एम्पलीफायर में उधर से हमारे दो लोग आ रहे होंगे, कौन से, क्रिस्टल ऑसिलेटर। क्रिस्टल ऑसिलेटर क्या करता है, हमारा क्रिस्टल ऑसिलेटर हमारा ऑसिलेशंस जनरेट करता है। और इधर हमारा एक आर एफ एम्पलीफायर लगा होगा, यानी रेडियो फ्रिक्वेंसी एम्पलीफायर। ये दोनों इधर पावर एम्पलीफायर में आएंगे तो पावर एम्पलीफायर सीधा कंबाइन नेटवर्क को चला जाएगा। और कंबाइनिंग नेटवर्क में क्या हो रहा होगा हमारा, जिधर से हमारा वीडियो सिग्नल आया है और इधर से हमारा जो साउंड आ रहा होगा। साउंड सबसे पहले समझ लेते हैं कहाँ से आ रहा होगा, microphone से। microphone हमने पहले ही पढ़ा रखा है। microphone सबसे पहले ऑडियो एम्पलीफायर्स में जाएगा, जो कि इसका ऑडियो सिग्नल एम्पलीफाई होगा। फिर उसके बाद ये एफ एम मॉडुलेटिंग एम्पलीफायर में जाएगा, फिर इसके बाद ये एफ एम मॉडुलेटिंग एम्पलीफायर में जाएगा। आपको ये ध्यान रहे कि जो टीवी ट्रांसमीटर में हम लोग यूज करते हैं ऑडियो के लिए एफ एम मॉडुलेटिंग एम्पलीफायर और वीडियो के लिए ए एम मॉडुलेटिंग एम्पलीफायर, ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो यहाँ से एफ एम मॉडुलेटिंग एम्पलीफायर में जाने के बाद साउंड ट्रांसमीटर में जाता है और कंबाइनिंग नेटवर्क में जाने के बाद तुरंत ट्रांसमिट कर दिया जाता है। तो चलिए कैमरा ट्यूब के बारे में थोड़ा समझ लेते हैं। लगभग हमने ब्लॉक डायग्राम में थोड़ा बहुत समझा ही दिया है, लेकिन और इसको समझ लेते हैं अच्छे से। तो कैमरा ट्यूब ऑप्टिकल इमेज को इलेक्ट्रिकल सिग्नल में कन्वर्ट कराती है। इसके लिए सीन को फोटो सेंसिटिव टारगेट प्लेट पर डाला जाता है। टारगेट प्लेट पर पिक्चर एलिमेंट का जाल होता है तथा प्रत्येक एलिमेंट्स की स्टेट उस पर पड़ने वाले प्रकाश पर निर्भर करती है। अतः जब पिक्चर को लेंस द्वारा टारगेट पर फोकस किया जाता है, जो कि टारगेट को एलिमेंट बाय एलिमेंट स्कैन करके पूरा फ्रेम स्कैन करती है तथा पुनः लौटकर यह प्रक्रिया दोहराती रहती है। इस प्रकार कैमरा द्वारा ऑप्टिकल इमेज को इलेक्ट्रिकल फॉर्म में कन्वर्ट कर दिया जाता है। वीडियो प्रवर्धक यानी वीडियो एम्पलीफायर्स द्वारा कैमरा ट्यूब से प्राप्त इलेक्ट्रिकल सिग्नल को वीडियो प्रवर्धकों द्वारा प्रवर्धित किया जाता है। ठीक है, तो ये हमारा काम होता है कैमरा ट्यूब का। अब वही बात कर लेते हैं स्कैनिंग व सिंक्रोनाइजेशन परिपथ क्या होते हैं। जो हमारा स्कैनिंग एंड सिंक्रोनाइजिंग सर्किट होता है वो हमारा किस काम के लिए होता है। तो स्कैनिंग वह प्रक्रिया है जिसमें सभी पिक्चर्स एलिमेंट को एलिमेंट बाय एलिमेंट इलेक्ट्रॉन द्वारा एक प्रकार से रीड किया जाता है। जब रिसीवर पर पिक्चर ट्यूब में ओरिजिनल सीन्स के रिप्रोडक्शन हेतु इलेक्ट्रॉन बीम फास्फोरस को स्कैन करती है तो यह स्कैनिंग ट्रांसमीटर पर की गई स्कैनिंग से सिंक्रोनाइज्ड होनी चाहिए। इसके लिए सिंक सिग्नल्स भी ट्रांसमीटर द्वारा ट्रांसमिट किए जाते हैं। ठीक है, तो ये हमारी बात हुई स्कैनिंग और सिंक्रोनाइजिंग के बारे में। अब बात करते हैं ए एम मॉड्यूलेटर के बारे में। तो चलिए ए एम मॉड्यूलेटर के बारे में समझ लेते हैं। तो टेलीविज़न पिक्चर में सिग्नल के लिए आयाम मॉड्यूलेशन का यूज किया जाता है। बैंडविड्थ बचत हेतु वेस्टिजियल साइड बैंड आयाम मॉड्यूलेशन यानी V S B A M use किया जाता है। तो V S B A M use करने का हमारा मेन उद्देश्य ये है कि जिससे हमारा बैंडविड्थ बचत हो जाती है। और इसके अगले ब्लॉक की बात करें तो क्रिस्टल दोलित्र यानी क्रिस्टल ऑसिलेटर क्यों लगा होता है। तो क्रिस्टल दोलित्र मॉड्यूलेशन हेतु हाई स्टेबिलिटी का आर एफ कैरियर उत्पन्न करता है, जिसको आर एफ एम्पलीफायर द्वारा एम्पलीफाई किया जाता है। साउंड ट्रांसमिशन हेतु साउंड सिग्नल को एक अन्य कैरियर पर आवृत्ति मॉड्यूलेट किया जाता है।
और जो हमारा कंबाइनिंग नेटवर्क होता है वह किस लिए इस्तेमाल किया जाता है? जो हमारा यह नेटवर्क एएम मॉड्यूलेटेड वीडियो तथा एफएम मॉड्यूलेटेड ऑडियो, देखिए हमने पहले ब्लॉक डायग्राम में बताया था एएम मॉड्यूलेटेड वीडियो और एफएम मॉड्यूलेटेड ऑडियो। जो हमारा वीडियो होता है वो हमारा एएम मॉड्यूलेटेड होता है और ऑडियो हमारा एफएम मॉड्यूलेटेड होता है। सिग्नलों को कंबाइन करके एंटीना को भेजता है। अब बात करते हैं फाइनल हमारा ट्रांसमिटिंग एंटीना की। जो ट्रांसमिटिंग एंटीना होता है, एंटीना द्वारा टेलीविज़न सिग्नल को इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फॉर्म में स्पेस में रेडिएट कर दिया जाता है। ठीक ठीक है, एंटीना से इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फॉर्म में डायरेक्ट हमारे स्पेस में रेडिएट कर दिया जाएगा। और फिर बात कर लेते हैं सेकेंड पोर्शन की, टीवी रिसीवर। टीवी रिसीवर का सबसे पहले हम लोग ब्लॉक डायग्राम देख लेते हैं, तो उसके बाद हम लोग उसका संक्षिप्त वर्णन देख लेंगे। ये हमारा रिसीविंग एंटीना का ब्लॉक डायग्राम है। यहाँ पर रिसीविंग एंटीना यानी यागी उडा एंटीना लगा होता है। तो सबसे पहले हमारा ट्यूनर होता है जो कि ट्यून करता है किस फ्रिक्वेंसी को एक्सेप्ट करना है और किसको ब्लॉक करना है। उसके बाद लगा होता है हमारा कॉमन आईएफ एम्पलीफायर। फिर हमारा लगा होता है वीडियो डिटेक्टर। वीडियो डिटेक्ट होने के बाद क्या होता है, एक तो सीधा वीडियो एम्पलीफायर में चला जाता है जिससे हमारा वीडियो सिग्नल एम्पलीफाई होता है, और इधर एक हमारा ऑडियो पोर्शन में बढ़ जाता है जो कि हमारे स्पीकर के लिए होता है, और वहीं से हमारा निकल के आता है स्कैनिंग एंड सिंक्रोनाइजिंग सर्किट के लिए। तो स्कैनिंग एंड सिंक्रोनाइजिंग सर्किट क्या करता है, जिस हिसाब से हमारा ऑडियो है उसी हिसाब से हमारा वीडियो को पिक्चर ट्यूब में दिखाना, वीडियो एम्पलीफायर होने के बाद हमारा पिक्चर ट्यूब में दिखाई देने लगता है। और इधर समझ लेते हैं लाउड स्पीकर के बारे में। तो साउंड आईएफ एम्पलीफायर लगा होता है हमारा, उसके बाद साउंड डीमॉड्यूलेटर लगा होता है, जो हमारा साउंड आया है मॉड्यूलेटर होकर उसका डीमॉड्यूलेशन होगा, फिर हमारा ऑडियो एम्पलीफायर को दे दिया जाएगा, उसके बाद एम्पलीफाई करके डायरेक्ट वो हमारा लाउड स्पीकर को दे देगा। इसमें लगा होता है हमारा रिसीविंग एंटीना। रिसीविंग एंटीना क्या करता है, एंटीना द्वारा टीवी सिग्नल को रिसीव किया जाता है। वही चीज़ एंटीना द्वारा क्या करेंगे, जो हमारा टीवी सिग्नल जो हमारा आ रहा होगा उसको रिसीव करेंगे। फिर हमारा होता है ट्यूनर। ट्यूनर क्या करता है, ट्यूनर सर्किट को वांछित आवृत्ति पर ट्यून करने पर वही आवृत्ति पास करती है, जबकि शेष आवृत्तियां रिजेक्ट हो जाती हैं। देखिए हमने ब्लॉक डायग्राम में यही बताया था कि जो ट्यूनर होता है वो हमारा ट्यून कर दिया जाता है एक विशेष फ्रिक्वेंसी के लिए कि हमारी वही फ्रिक्वेंसी पास हो सके और बाकी की जो बची हुई फ्रिक्वेंसी है वो रिजेक्ट हो जाएं। आधुनिक टीवी रिसीवर वीएचएफ और यूएचएफ के लिए अलग अलग ट्यूनर यूज करते हैं। वीएचएफ मतलब वेरी हाई फ्रिक्वेंसी और यूएचएफ मतलब अल्ट्रा हाई फ्रिक्वेंसी। फिर हमारा होता है मिक्सर तथा आईएफ प्रवर्धक, यानी मिक्सर एंड आईपी एम्पलीफायर बोलो या आईपी प्रवर्धक बोलो। मिक्सर द्वारा आईएफ उत्पन्न की जाती हैं, सुपर हेटेरोडिन सिद्धांत के अनुसार उत्पन्न की जाती हैं, जिसको आईपी प्रवर्धक कहते हैं। प्रवर्धित करते हैं गलत लिखा हुआ है यहाँ पर, जिसको आईपी प्रवर्धक कहते हैं डायरेक्ट।
और जो हमारा वीडियो डिटेक्टर होता है, यहाँ पर डायरेक्ट लिख दिया गया है कि इसके आगे का, लेकिन वीडियो डिटेक्टर हमारा एक अलग ब्लॉक है। आप अगर आपने ब्लॉक डायग्राम की स्क्रीनशॉट ली होगी तो वहाँ से आप देख सकते हैं वीडियो डिटेक्टर जो हमारा एक अलग ब्लॉक है। तो वीडियो डिटेक्टर के बारे में बात कर लेते हैं। यह एक डायोड डिटेक्टर होता है जो वीडियो सिग्नल को डीमॉड्यूलेटेड करता है। यहाँ पर साउंड सिग्नल को एक लो फ्रिक्वेंसी पर कन्वर्ट किया जाता है, जिसे इंटर कैरियर फ्रिक्वेंसी कहते हैं, तथा फिर साउंड डिमॉड्यूलेटर को भेजा जाता है। ठीक है, फिर यहाँ पर से हमारा साउंड डिमॉड्यूलेटर को भेज दिया जाएगा। और एक दो क्वेश्चन की बात कर लेते हैं। तो स्कैनिंग क्या होती है? स्कैनिंग क्या होती है, ये भी हमारा एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो स्कैनिंग समझ लेते हैं, स्कैनिंग क्या होती है। स्कैनिंग हमारी वह प्रक्रिया है, ये बोल सकते हो स्कैनिंग हमारा एक प्रोसेस है जिसके द्वारा किसी दृश्य पिक्चर के तुल्य वैद्युत सिग्नल उत्पन्न किया जाता है। यानी जो हमारे पिक्चर सीन होगी उसी के करस्पॉन्डिंग हम एक इलेक्ट्रिकल सिग्नल जनरेट करेंगे। स्कैनिंग की क्रिया ट्रांसमीटर पर कैमरा ट्यूब के अंदर इमेज को पिक्चर एलिमेंट्स में विभाजित करने हैं तो तथा रिसीवर में पिक्चर ट्यूब पर पिक्चर के लिए रीअसेंबल, यहाँ पर इसकी स्पेलिंग गलत लिखी हुई है, रीअसेंबल लिखा हुआ है, करके उसके पुनरुत्पादन के लिए की जाती है। स्कैनिंग दो प्रकार की होती है, पहली जो होती है सीक्वेंशियल और दूसरी होती है इंटरलेस्ड स्कैनिंग। तो सबसे पहले हम बात कर लेते हैं सीक्वेंशियल स्कैनिंग कैसी होती है। देखिए सीक्वेंशियल स्कैनिंग में क्या होता है, सीक्वेंशियल स्कैनिंग में लाइन बाय लाइन स्कैनिंग होती है, अर्थात पहली हॉरिजॉन्टल लाइन, फिर दूसरी हॉरिजॉन्टल लाइन, फिर तीसरी हॉरिजॉन्टल लाइन इत्यादि क्रमवार स्कैनिंग होती है। यानी जिस तरह हम इसको पढ़ रहे हैं उसी तरह स्कैनिंग होती है। सबसे पहले हमारी इस तरह से स्कैनिंग होगी और फिर यहाँ मान लो लाइन तक हो चुकी, फिर उसके बाद हमारी बाएं से दाएं चलेगी, इस तरह हमारी स्कैनिंग होगी इसकी। तो ये हमारी आ जाती है सीक्वेंशियल, यानी एक सीक्वेंस से करना। फिर आती है हमारी interlaced scanning. TV system interlaced scanning का ही प्रयोग करते हैं। जो टीवी सिस्टम्स होते हैं ये बेसिकली हमारे इंटरलेस्ड स्कैनिंग का यूज करते हैं। इंटरलेस्ड स्कैनिंग में हॉरिजॉन्टल लाइंस क्रमवार स्कैन नहीं की जाती हैं। इसमें स्क्रीन या, या फ्रेम को दो या दो से अधिक फील्ड्स में बांट दिया जाता है। इसमें क्या होता है, हमारी स्क्रीन या उसका जो हमारा फ्रेम होगा मिनिमम दो या उससे ज़्यादा फील्ड्स में बांट दिया जाएगा और एक एक करके फील्ड स्कैन की जाती है। इसमें हमारे डायरेक्ट फील्ड या उसका हमारा फ्रेम स्कैन होगा। टीवी सिस्टम में two ratio one interlaced scanning use की जाती है। यदि टू रेशियो वन की इंटरलेस्ड स्कैनिंग है तो फ्रेम को तो फ्रेम को दो फील्ड्स में विभाजित किया जाता है। ठीक है दोस्तों, आज का ये वीडियो यहीं पर समाप्त करते हैं। आई होप ये वीडियो आपके लिए काफ़ी महत्वपूर्ण होगी। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करिए। आपका वीडियो में आखिरी तक बने रहने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद देना चाहूँगा। तो मिलते हैं किसी नए वीडियो में नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।